हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agriculture smart study पर। आपके फ्रेंड ग्रुप में या रिलेटिव्स में जो कोई भी डेयरी साइंस की तैयारी कर रहा है, ये क्लास उसको भी share कर दिया करिए ताकि वो भी पढ़ सके और आने वाले एग्जाम्स के लिए तैयारी कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. Question number first is PCA stands for. Then PCA stands for principal compound analysis. Option A is correct. PCA stands for principal compound analysis. मतलब जैसे कोई प्रोडक्ट है उसका जो प्रिंसिपल कंपाउंड है उसके एनालिसिस करना। पीसीए की फुल फॉर्म होती है principal compound analysis. Next question है most persistent pesticides are. Most persistent, persistent का मतलब क्या होता है? मतलब ऐसे पेस्टिसाइड जो कि जल्दी से सॉइल में अगर उनको डाला गया है तो वो जल्दी से सॉइल में क्या होता है, उनका जो एनवायरनमेंट में जल्दी से ब्रेक डाउन नहीं होता है और उनका अफेक्ट जो है वो काफ़ी लंबे टाइम तक रहता है सॉइल में। और फिर वो क्या होता है कि सॉइल के थ्रू वो प्लांट में जाएँगे और प्लांट से ह्यूमन में, प्लांट से सॉरी ह्यूमन में नहीं एनिमल, और एनिमल के थ्रू वो ह्यूमन में पहुंचते हैं और फिर वो मतलब उनके लिए हार्मफुल होते हैं। और ये परसिस्टेंट पेस्टिसाइड्स जो हैं इनका इफेक्ट, परसिस्टेंट का मतलब होता है लंबे समय तक इनका जो इफेक्ट है वो रहता है सॉइल में। तो सबसे ज़्यादा परसिस्टेंट पेस्टिसाइड जो होते हैं वो होते हैं इंसेक्टिसाइड्स। इंसेक्टिसाइड्स क्या होते हैं कि कंपैरिजन टू फंजीसाइड और हर्बिसाइड्स इनका जो प्रभाव है वो काफ़ी लंबे टाइम तक रहता है और फिर ये क्या करते हैं, मतलब टॉक्सिक इफेक्ट इनका जो रहता है वो एनिम सॉइल से प्लांट्स में जाएगा, प्लांट से एनिमल में एंड एनिमल से ह्यूमन में कई सालों तक ये मतलब इनका इफेक्ट जो है वो रहता है और फिर ये ह्यूमन बॉडी के लिए हार्मफुल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is present in flax seed. इनमें से क्या जो है वो प्रेजेंट रहता है फ्लैक्स सीड में? तो फ्लैक्स सीड में प्रेजेंट रहता है lignan. Option B is correct, lignan is present in flax seed. Lignan होता क्या है? लिग्नान जो होते हैं ये group of polyphenols found in animals. Lignan जो हैं ये पॉलीफिनॉल्स ग्रुप होते हैं जो कि प्लांट्स में पाए जाते हैं और फ्लैक्स सीड में भी प्रेजेंट होते हैं लिग्नान। और लिग्नान क्या है? पॉलीफिनॉल ग्रुप है जो कि प्लांट्स में पाए जाते हैं। और फ्लैक्स सीड में जो मेजर लिग्नान होता है वो होता है एस डी जी। ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाएगा कि फ्लैक्स सीड में मेजर लिग्नान जो है वो कौन सा होता है, तो एस डी जी होता है। इसका फुल फॉर्म है सेकोई सोलेसिरोसिनॉल डाईग्लाइकोसाइड।
Secoisolariciresinol diglucoside S D G is the major lignan in flaxseed. Flaxseed क्या होता है? फ्लैक्स सीड होता है, फ्लैक्स सीड, लिनसीड को ही बोलते हैं flaxseed, and it is a food and fibre crop. और जो ठंडे एरिया होते हैं वहाँ पे ग्रो कराया जाता है, कल्टीवेशन होता है फ्लैक्स सीड का। और इसका यूज़ होता है, अ, टेक्सटाइल, टेक्सटाइल में यूज़ होता है, और जिसको वेस्टर्न कंट्री, कंट्री में लिनन बोलते हैं। और ट्रेडिशनली परंपरागत तौर पे जो इसका यूज़ होता है वो बेडशीट बनाने के लिए और टेबल बनाने के लिए यूज़ होता है फ्लैक्स सीड का। और इसमें, अ, प्रेजेंट क्या रहता है इनमें से? लिग्नान। और लिग्नान क्या है? Group of polyphenol found in plants. Next question है, the essential fatty acid obtained from marine algae. इनमें से कौन सा फैटी एसिड जो है वो मैराइन एल्गी से प्राप्त होता है? तो D H A, docosahexaenoic acid, D H A is obtained from marine algae. और डी एच ए होता क्या है? डोकोसाहेक्साइनोइक जो एसिड होता है वो होता क्या है? तो it is a omega three fatty acid and, uh, ये प्राइमरीली स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है ह्यूमन ब्रेन का, सेरेब्रल कोर्टेक्स का, स्किन का और रेटिना का। और इसका दूसरा नाम, अ, दूसरा इसको जो डी एच ए है इसको ट्वेंटी टू रेशियो सिक्स भी बोलते हैं। और synthesised from alpha linoleic acid और ऑब्टेन किससे होता है? मैराइन एल्गी से, फिश से और मैटरनल जो मिल्क होता है उससे ऑब्टेंड होता है। और मेनली किससे? मैराइन एल्गी से और फिश से। D H A docosahexaenoic acid is obtained from marine algae. Next question है, the fruit preserve available as name of fruit titbits is made from following fruit. तो टिटबिट जो होता है ये एक चौकोर टाइप का प्रोडक्ट है जो कि पाइनएप्पल से बनाया जाता है, पाइनएप्पल से बनाया जाता है। जब मार्केट में पाइनएप्पल जो है फ्रेश अवेलेबल नहीं होता है तो उसकी एक प्रिजर्व फॉर्म है जिसको कि टिटबिट ये जिसको कि बना के रखते हैं। और इसमें जो, अ, पाइनएप्पल है इसका ओरिजिनल टेस्ट एंड फ्लेवर होता है टिटबिट में। और टिटबिट किससे बनाया जाता है? पाइनएप्पल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type of cooking will best preserve the colour and flavour of fruit.
मतलब कौन सी टाइप की कुकिंग जो है उससे आ, मतलब किसी फ्रूट का फ्लेवर और कलर जो है वो बेस्ट प्रिजर्व, मतलब कि मतलब कुकिंग करी कौन सा टाइप है जिससे कि कुकिंग करें और किसी फ्रूट का जो कलर और फ्लेवर है उस पर कोई अफेक्ट ना पड़े, मतलब प्रिजर्वेशन के लिए बेस्ट रहे, ऐसा ना हो कि कुकिंग कर रहे हैं और उसका फ्लेवर या कलर चला जाए। तो उसके लिए बेस्ट कुकिंग कौन सी है जिससे कि उसका कलर और फ्लेवर दोनों ही फ्रूट में बने रहें और वो प्रिजर्व भी हो जाए, तो वो है vacuum cooking. Option C is correct. Vacuum cooking में क्या होता है कि फ्रूट्स जो रहते हैं वो खुद का जो जूस होता है, खुद का जो जूस होता है उसी से प्रिजर्व किए जाते हैं। और जो टेम्परेचर होता है वैक्यूम कुकिंग में वो वेरी स्लो टेम्परेचर पे करते हैं, lower pressure and lower temperature. और होता क्या है वैक्यूम कुकिंग में जो टाइम है वो इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि जब वैसे कुकिंग करेंगे ओपन पैन में ही जैसे कुकिंग करेंगे तो टेम्परेचर ज़्यादा देते हैं, टेम्परेचर ज़्यादा देंगे तो जो फ्रूट है उसका फ्लेवर और कलर में इफ़ेक्ट पड़ेगा, कुछ कम होगा और फ्लेवर भी कम होगा। लेकिन जब वैक्यूम कुकिंग करेंगे तो टेम्परेचर स्लो रखते हैं, इसलिए टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन उसका जो कलर एंड फ्लेवर है वो प्रिजर्व रहेगा। तो किस टाइप की कुकिंग में, किस टाइप की कुकिंग में बेस्ट प्रिजर्व कर सकते हैं कलर और फ्लेवर को, तो वैक्यूम कुकिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है the causative factor for crystallization of the sugar syrup use to contain fruit preserves. Causative factor for crystallization of the sugar syrup use to contain fruit preserve. जैसे किसी फ्रूट, फ्रूट को प्रिजर्वेशन कर रहे हैं, फ्रूट को प्रिजर्व कर रहे हैं, तो उसके लिए इनमें से कौन सा फैक्टर जो है वो कॉजेटिव होगा फॉर शुगर सिरप क्रिस्टलाइजेशन। तो क्या होता है जब किसी फ्रूट को प्रिजर्व कर रहे होते हैं तो उसके लिए एग्जैक्ट शुगर सिरप की अगर बात करें तो सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री ब्रिक्स तक रहेगा। सिक्सटी डिग्री ब्रिक्स का मतलब है कि सिक्सटी जो है शुगर रहेगा और, अ, कितने में, फोर्टी एम एल वाटर में, तो वो क्लियर शुगर सिरप होता है। लेकिन जब इसके ऊपर जाएगा, ब्रिक्स का जो, ब्रिक्स की जो वैल्यू है वो उसके ऊपर जाएगी तो शुगर का क्या होगा, क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा। जब बहुत ज़्यादा शुगर रहेगी और वाटर कम रहेगा तो ऑब्वियसली क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा। और तो क्या होगा इसका correct answer, option C, use of 76 degree Brix without any inversion. मतलब use 76 degree Brix जब यूज़ करेंगे तब इनमें से जो सबसे ज़्यादा ब्रिक्स वैल्यू है वो किसकी है, यूज ऑफ 76 की ही सबसे ज़्यादा है, तो ऑप्शन सी इज करेक्ट होगा। जब 76 डिग्री ब्रिक्स का यूज़ करेंगे तो क्रिस्टलाइजेशन, अ, शुगर सिरप में जो, अ, कंटेन कर रहे हैं, फ्रूट प्रिजर्वेशन के लिए शुगर सिरप यूज़ कर रहे हैं, उसमें क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा, बिकॉज शुगर जो है उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो गई है, 76 हो गई है, और अब वाटर कितना बचेगा 24 एम एल में, तो 24 एम एल 76 मतलब शुगर ज़्यादा है तो ऑब्वियसली उसका क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा। और, अ, इसका मतलब क्या होता है ब्रिक्स का, जैसे 60 डिग्री ब्रिक्स दिया गया है, 60 डिग्री ब्रिक्स सिरप, तो इसका मतलब होगा 60 डिग्री शुगर है इन 40 एम एल वाटर के साथ ऐड करके प्रिजर्व किया गया है, या वो जो सिरप बनाया गया उसमें सिक्सटी, 60 ग्राम शुगर है और 40 एम एल वाटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India ranks first in the production of the following food produce. इनमें से किस फूड प्रोड्यूस के लिए इंडिया का रैंक जो है वो फर्स्ट है, इंडिया सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है, तो करेक्ट आंसर है option C black tea. Black tea में इंडिया का रैंक फर्स्ट है इन द प्रोडक्शन। और ग्रीन टी की अगर बात करें तो चाइना फर्स्ट नंबर पे है। ग्रीन टी का अगर पूछा जाएगा तो चाइना, अ, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है ग्रीन टी का, और ब्लैक टी का पूछा जाए तो इंडिया जो है वो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, iron fortification of milk may cause. Iron fortification, fortification का मतलब होता है ऐड हो जाना किसी में, फोर्टिफिकेशन मतलब ऑफ मिल्क, मिल्क में आयरन का ऐड हो जाना मतलब मिल जाना, वो होता है फोर्टिफिकेशन। और जब, अ, मिल्क में आयरन मिल जाएगा तो क्या कॉज करेगा, तो जो मिल्क में, अ, फोर्टिफिकेशन हो जाएगा आयरन का तो मेटालिक टेस्ट भी आएगा, डिस्कलरेशन भी हो जाता है और ऑफ फ्लेवर भी। जब आयरन ऐड हो रहा है तो फ्लेवर तो ऑफ हो गई, तो करेक्ट आंसर होगा option D all of the above. Iron fortification of milk में cause metallic taste and discolouration and off flavour also. Next question है, स्टोविंग रिफर्स टू। स्टोविंग जो है वो क्या है? Stoving refers to drying of chewing gum. Chewing gum जो है उसको सुखाने की प्रक्रिया जो है वो होती है stoving. Stoving refers to drying, drying of chewing gum.
आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कंफ्यूजन रहता है, डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि नेक्स्ट क्लास में आपके डाउट्स क्लियर कर सकूं और क्वेश्चन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बता सकूं। और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक करें, share करें एंड channel को subscribe करें। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, bye bye and take care.